हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TETPOINT। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं नई शिक्षा नीति को केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी। तो इस मंजूरी के साथ इस नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत क्या चीज़ बदलाव की गई है और किन चीज़ों को ख़त्म किया गया है, उन पर आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सकें और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। तो नई शिक्षा नीति को केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी, और इसमें चलते हैं इसकी तरफ। माननीय मंत्री शिक्षा विभाग भारत सरकार द्वारा प्रस्तावित नई शिक्षा नीति 2020 को आज केंद्रीय कैबिनेट ने अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। आज केंद्रीय सरकार की कैबिनेट की स्वीकृति के बाद 36 साल बाद देश में नई शिक्षा नीति लागू हो गई है। कैबिनेट ने नई शिक्षा नीति न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को हरी झंडी दे दी है। 34 साल बाद शिक्षा नीति में <laughs> बदलाव किया गया है और नई शिक्षा नीति की उल्लेखनीय बातें सरल तरीके से इस प्रकार हैं। तो देखते हैं कौन सा नई शिक्षा नीति के अंतर्गत कौन से तरीके हैं, कौन से सरल तरीके से हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। 5 इयर्स फंडामेंटल, तो इसमें 5 क्लास हैं और उसमें जो एडमिशन होगा नर्सरी का होगा 4 इयर्स के लिए, इसमें जूनियर केजी के लिए 5 इयर्स निश्चित की गई है इयर्स, और सीनियर केजी के लिए 6 इयर्स निश्चित की गई है, और स्टैंडर्ड फर्स्ट के लिए 7 इयर्स का बच्चा होना अनिवार्य है, और स्टैंडर्ड सेकंड के लिए 8 इयर्स का बच्चा होना अनिवार्य है। तो इस तरह से 5 इयर्स फंडामेंटल में 5 क्लास हो जाती हैं। अब बात करते हैं 3 इयर्स प्रिपेरेटरी, तो इसमें स्टैंडर्ड थर्ड के लिए नाइन क्लास सॉरी 9 इयर्स का बच्चा होना चाहिए, और स्टैंडर्ड फोर्थ के लिए 10 इयर्स का बच्चा होना चाहिए, और स्टैंडर्ड फिफ्थ के लिए 11 इयर्स का बच्चा होना अनिवार्य है। अब बात करते हैं 3 इयर्स मिडिल, तो इसमें क्या है, स्टैंडर्ड सिक्स्थ के लिए ट्वेल्व ईयर्स का बच्चा होना चाहिए। स्टैंडर्ड सेवन्थ के लिए थर्टीन ईयर्स का होना चाहिए और स्टैंडर्ड एट्थ के लिए फोर्टीन ईयर्स का बच्चा होना चाहिए। अब बात करते हैं four year secondary. Standard ninth के लिए फिफ्टीन ईयर्स का बच्चा होना चाहिए और स्टैंडर्ड सेकेंडरी के लिए इसमें सिक्सटीन ईयर्स का बच्चा होना चाहिए और standard F I J C के लिए सेवनटीन ईयर्स का बच्चा होना चाहिए और स्टैंडर्ड एस वाई जे सी के लिए एटीन ईयर्स का बच्चा होना चाहिए। अब बात करते हैं इसमें खास बात क्या है। केवल बारहवीं कक्षा में होगा बोर्ड और एम फिल होगा बंद। कॉलेज की डिग्री चार साल की। दसवीं बोर्ड खत्म होगी और एम फिल भी खत्म होगा। अब पाँचवीं तक के छात्रों को मातृभाषा, स्थानीय भाषा और राष्ट्रभाषा में ही पढ़ाया जाएगा। बाकी विषय चाहे वो अंग्रेजी ही क्यों न हो, एक सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ाया जाएगा। पहले दसवीं बोर्ड की परीक्षा देना अनिवार्य होता था, जो अब नहीं होगा। और नवीं से बारहवीं क्लास तक सेमेस्टर में परीक्षा होगी। स्कूली शिक्षा को five plus three plus three plus four फॉर्मूले के तहत पढ़ाया जाएगा। तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी नई शिक्षा नीति जो है वही five plus three plus three plus four फॉर्मूले पर आधारित रहेगी, जो हमने अभी इस पर जिक्र किया था। वही कॉलेज की डिग्री, वही कॉलेज की डिग्री थ्री और फोर इयर्स की होगी, यानी ग्रेजुएशन के पहले साल पर सर्टिफिकेट, दूसरे साल पर डिप्लोमा और तीसरे साल में डिग्री प्राप्त होगी। तो ये ग्रेजुएशन के लिए अलग नई चीज़ है और थ्री साल की डिग्री उन छात्रों के लिए है जिन्हें हायर एजुकेशन नहीं लेना है। वहीं हायर एजुकेशन करने वाले छात्रों को फोर साल की, चार साल की डिग्री करनी होगी और चार साल की डिग्री करने वाले स्टूडेंट एक साल में एमए कर सकते हैं। एमए के छात्र अब सीधे पीएचडी कर सकेंगे और स्टूडेंट बीच में कर सकेंगे दूसरे कोर्स। हायर एजुकेशन में 2035 तक ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो 50 फीसदी हो जाएगा। वहीं शिक्षा नीति के तहत कोई छात्र एक कोर्स के बीच में अगर कोई दूसरा कोर्स करना चाहे तो पहले कोर्स से सीमित समय के लिए ब्रेक लेकर वो दूसरा कोर्स कर सकता है। हायर एजुकेशन में भी कई सुधार किए गए हैं। सुधारों में ग्रेडेड एकेडमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल ऑटोनॉमी आदि शामिल हैं। इसके अलावा क्षेत्रीय भाषाओं में कोई ई कोर्स शुरू किए जाएंगे, वर्चुअल लैब्स विकसित किए जाएंगे, एक national educational scientific forum N E T F शुरू किया जाएगा। बता दें कि देश में पैंतालीस हज़ार कॉलेज हैं। सरकारी, निजी, डीम्ड सभी संस्थाओं के लिए होंगे समान नियम। आदरणीय श्री धर्मेंद्र प्रधान जी, शिक्षा मंत्री, भारत सरकार की तरफ से ये संदेश है। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके। TETPOINT by Mohammad Yusuf Ali। धन्यवाद।